दोस्तों जिनकी दुआएं तो सब लेना चाहते हैं पर इज़त कोई नहीं देना चाहता कुछ ऐसी होती है किनरों की जिन्दगी जिन्नें न कोई रखना चाहता है और न एक्कुल समझता है इन्हें ऐसे टीट किया जाता है जैसे कोई अलग इंसान है एक किनर अपनी पूरी जिन्दगी इस्ट्रिबल, डिस्क्रिमिनेशन और एक्किल्टी पाने में गुजार देता है फिर भी उसे कोई पहचान और इज़त नहीं मिल पाती लेकिन आज हम आपको एक ऐसे किनर के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने एक किनर होते हुए भी अपनी एक अलग पहचान बनाई और आज एक ऐसे मुगाम पर हैं जहां इन्हें बहुत से लोग जानते हैं और प्यार भी करते हैं साथ ही ये इंडिया के फर्स्ट टांसजेंटर माडल हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं आज हम बात करेंगे टांसजेंटर माडल रंसर खुशी सेख के बारे में जिन्होंने बहुत गरीब फैमिली से उठकर अपनी एक अलग पहचान मनाई और बहुत से लोग इन्हें प्यार करते हैं आज हम इस वीडियो में जानेंगे इनके बारे में बहुत सी इंटरेस्टिंग बात हैं वीडियो अन तक जरूर देखना इनका जन्म 11 नॉंबर 1989 को मुंबई के थाने डिस्टिक में एक बहुत ही गरीब फैमिली में हुआ था अपनी फैमिली में पैरेंट्स का खुशी फर्स चैल्ड थी इनका जन्म होने पर सभी बहुत खुश थे लेकिन जब उनको पता जला न तो यह कोई लड़का हैं न लड़की बलकि किनर हैं तो उन्हें बहुत दुख हुआ पर इनके परिवार वालों ने किसी को भी सच्चाई ना बताने का फैसला किया क्योंकि वो खुशी को अपने से दोर नहीं करना चाहते थे उस टेम लोगों को लगता था कि किनर होने की बात सब को बताएंगे तो किनर लोग आकर इनके बच्चे को ले जाएंगे जबकि खुशी ने इस बात को बात में पूरी तरह गलत बताया कि किनर ऐसा कभी नहीं करते यह तो फालतू की बाते हैं जो समाज में फैली है लेकिन उस समय इनके परिवारवालों को ऐसा ही लगता था इसलिए उन्होंने खुशी के किनर होने की बात किसी को नहीं बताई और एक सरकारी स्कूल में लड़का बताकर एडमिशन करा दिया इन्हें लड़कों वाले कपड़े पहना जाते थे और पूरी तरह लड़कों की तरह रखा जाता था लेकिन जैसे जैसे खुशी बड़ी हो रही थी उन्हें अपनी परसनालिटी को लेकर कन्फिजन ही रहता था खुशी लड़कों की तरह रहती थी लेकिन उन्हें लड़कियों वाले चीजें डांस और उनके कपड़े ज़्यादा अट्रेक्ट करते थे और इसी कार इस स्कूल में और बच्चों द्वारा मजाग भी बत्बराया जाता था लेकिन जैसे जैसे खुशी फिफ्टे शिनर्ड तक आई हैं उन्हें भी रिलाइज हो बया कि वो ना तो कोई लड़का है और न लड़की बलकि एक किनर्ड हैं ये बात धीरे धीरे इनके फ्रेंड्स को भी पता चल गई वो सब इनका बहुत ज़्यादा मजाग बनाते थे और हिजड़ा शक्का जैसे सब बोलकर इन्हें चिड़ाते थे आज भी लोग इनकी आवाज पर ऐसे सब्द और ऐसे गंदे वर्ड्स तो बहुत कामनली यूज़ करते हैं खुशी का ये तक कहना है कि बचपन से इन्होंने इतनी गालियां और ऐसी बाते सुनी हैं कि अब तो इन बातों का कोई फर्क नहीं पड़ता ये सब चीज़ें उनके लिए बहुत कमन हो गई हैं ये सब तो वो बचपन से जहलती आ रही हैं खुशी जैसे जैसे अपने पढ़ाई पूरी कर रही थी इनके परिवार के आर्थिक इस्थित भी खराब होने लगी जिसके कारण इन्हों ने स्कूल जाना छोड़ दिया और यहां तक कि इनके पापा भी बहुत बिमार रहने लगे घर में कोई कमाने वाला ही नहीं बचा तब फिर खुशी ने अपना और अपने परिवार का पेट पालने के लिए सिग्नल पर भीख मगना शुरू कर दिया क्योंकि ये कहीं जाब वगएरा या मजदूरी के लिए जाती तो यह कहकर मना कर दिया जाता कि यहां तुम्हारी जरूत नहीं है तो इनके पास भीख मागने के अरावा और कोई दूसरा रास्ता ही नहीं था एक दिन खुशी ऐसे ही सिग्नल पर भीख माग रही थी और भीख मागते मागते काफी शाम भी हो गई थी लेकिन इन्हें इतना भी नहीं मिला था कि यह रात का खाना भी खा सके खुशी की ऐसी हालत को देखकर सिग्नल पर खड़ी एक औरत ने इनकी मदद करनी चाही उन्होंने खुशी को अपने पास बुराया और खाना खिलाया और पूछा कि तुम ऐसे भी क्यों माग रही हो खुशी ने अपनी पूरी कहानी उनको बताई उन्होंने जान लिया कि खुशी भी एक किंडर है दोस्तों आपको बता दें जिन्होंने खुशी को सिग्नल पर भी मगते देखकर खाना खिलाया था वो आज खुशी की गुरू है वो भी एक ट्रांसजेंडर है जिनका नाम सलमा खान है और वो किंडरों के लिए एक एंजियो चरहती है साथ ही वो एक लोकल अदाजत की जज़ भी है आपको बता दें किंडर लोग सबसे अदा अपने गुरू को मानते हैं क्योंकि बहुत बार इनके रियल पैरेंट्स का पता ही नहीं होता उसी तरह खुशी भी अपने गुरू को अपने सब कुछ मानती है खुशी ने अपने गुरू का हाथ पकड़ लिया और उने देख देखकर सब कुछ सेखती गई और इनके साथ आकर किंडर समाज में रहने लगी जहां उनके जैसे ही बहुत लोग थे और खुशी को ये जानकर बहुत अच्छा लगता था कि यहां उनके साथ कोई भेदभाव नहीं होता यहां सब लोग एक दूसरे को एक जैसा ही समझते हैं और यहीं से खुशी की जिन्दगी बदल गई खुशी सुन्दर तो थी ही और डान्स सेखकर काफी अच्छा बेस बना लिया जब किंडर बधाईयां लेने जाते तो खुशी को इस्पसिली बोला जाता क्योंकि वो बहुत अच्छा डान्स करती थी और सभी लोग खुशी का ही डान्स देखना चाहते थे खुशी की जिन्दगी में एक बहुत बड़ा हाट टिक टाक का भी रहा है जिससे खुशी को पहचान मिली जो वो हमेशा से चाहती थी खुशी ने अपने डान्स और लिप सिंग वीडियो 2019 से ही टिक टाक पर बनाने शुरू कर दिया थे इनकी खुबसूरती को देख कर और उनके बहतरी डान्स से इनकी टिक टाक पर अच्छी फैन फालोइंग होने लगी हलाके टिक टाक बैन हो गया लेकिन खुशी को आज भी इंस्टाग्राम पर काफी लोग फालोग करते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि खुशी अकेली टास्जेंडर थी जिनकी टिक टाक पर इतनी फैन फालोइंग थी और इनकी इसी पॉप्लरटी के चलते इन्हें बहुत से सो में बुलाए जाता है आज इनके इंस्टाग्राम पर मिलियन्स में फालोवर्स हैं और साथ ही इनका एक यूट्यूब चैनल है जिस पर 51.4 लाख सब्सक्राइबर है जहां खुशी एक टाइम पर भीग मांगती थी आज वो लाखों में कमाती है दोस्तों ये थी खुशी की बच्पन से लेकर सेलिबरिटी बनने तक की कहानी और इनकी परसनल लाइफ की बात करें तो खुशी और सुहल की वीडियोज काफी पसंद किया जाते हैं और उनके कपल वीडियोज काफी वेरल रहते हैं जिसकी वजह से इनके फैंस को लगता है कि दोनों रेशल्सिप में हैं हलाकि इस पर दोनों में से किसी का भी कोई आफिशल कमेंट नहीं आया है अगर ये दोनों डेट करते हैं तो ये अच्छी बात है क्योंकि सबको सबकुछ करने का हक है और इनका मजाग बनाना या गरत बोलना खराब बात है क्योंकि सबको खुश रहने का हक है शादी के बारे में पूछने पर खुशी का कहना है कि उन्हें कोई एकसेप्ट करेगा और प्यार करेगा तो निश्ची थी वो इस बारे में सोचेंगी दोस्तों ये थी खुशी से कि अंसुनी कहानी दोस्तों उमीद करते हैं वीडियो में दी गई अनकारी आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों वीडियो देखने के लिए और अपना किमती समय देने के लिए धन्यवाद वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद